Welcome to wep academy. मैं हूं आपकी ट्यूटर मारिया। आज मैं आपको MS Excel 2021 में vlookup के बारे में पढ़ाऊंगी। आज मैं आपको function vlookup और प्लस कॉलम के बारे में पढ़ाऊंगी कि किस तरह हम vlookup का कॉलम के साथ यूज़ करके हम किसी भी स्टूडेंट का डाटा फाइंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास मल्टीपल स्टूडेंट्स का डाटा है, हम चाहते हैं किसी एक स्टूडेंट का हम डाटा चेक करना चाहते हैं, हम उसका रोल नंबर, उसका सीरियल नंबर या आईडी टाइप करें तो उसका डाटा सामने शो हो जाए। तो इसके लिए हम vlookup का यूज़ किस तरह कर सकते हैं, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक शीट डिज़ाइन की हुई है, इसमें कुछ डाटा टाइप किया हुआ है। तो मैं चाहती हूँ इसमें से किसी एक स्टूडेंट का मैं रोल नंबर टाइप करूँ तो उसका सारे का सारा डाटा सामने शो हो जाए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमने पहले ये डाटा जो टाइप किया हुआ है इसमें से इसकी मेन हेडिंग जो है इसको सिलेक्ट करना है। करने के बाद इसकी कॉपी करनी है और यहाँ नीचे पेस्ट कर लेते हैं। जैसे ही हम ये डाटा पेस्ट करते हैं, करने के बाद हमने ये रोल नंबर वाले बॉक्स में इसका रोल नंबर वन टाइप करना है और नेक्स्ट सेल में आ जाना है, नेम सेल में। यहाँ पर हमने टाइप करना है इज इक्वल टू और vlookup टाइप करेंगे। जैसे ही हम vlookup टाइप करते हैं तो हमारे पास नीचे बॉक्स में vlookup शो हो जाता है। आपने टैब यूज़ करनी है। टैब यूज़ करने के बाद आप यहाँ पर लुकअप वैल्यू बताएंगे उसे कि कौन से सेल को आप लुकअप करना चाहते हैं। आपने यहाँ पर नंबर वन इस सेल पे क्लिक करना है। करने के बाद आपने इस सेल को लॉक करना है। आप F4 प्रेस कर सकते हैं कीबोर्ड से लॉक करने के लिए। जैसे ही आपने F4 प्रेस किया आपका ये सेल लॉक हो गया। इसके बाद आपने कॉमा इंसर्ट करना है। कॉमा इंसर्ट करने के बाद आपने इन्हें सिलेक्शन बतानी है कि कहाँ से कहाँ तक आप data lookup cell data lookup करना चाहते हैं। तो आप यहाँ से डाटा सेलेक्ट करें। करने के बाद आपने F4 प्रेस करना है और इन सेल्स को भी लॉक करना है। जैसे ही आप F4 प्रेस करते हैं उसके बाद आपने कॉमा प्रेस करना है। कॉमा प्रेस करने के बाद आपने यहाँ पर टाइप करना है columns, C O L U M N और S, columns. जैसे ही आप columns टाइप करते हैं नीचे आपके पास ये columns शो हो जाता है। आपने टैब का यूज़ करना है, आपके पास ब्रैकेट स्टार्ट हो जाएगी। अब आपने इन्हें बताना है कि आप किस सेल से लेकर कहाँ तक डाटा फाइंड करना चाहते हैं। जैसा कि मेरे पास ये नेम का और मैथ का बॉक्स का दो बॉक्स हमारे पास सेल शो हो रहे हैं। आपने यहाँ से नेम और मैथ दो सेल को सिलेक्ट करना है। इसको बी वन को यहाँ पे आप सिंपल सिलेक्ट करें। बी वन को सिलेक्ट करने के बाद आपने F4 से इस सेल को लॉक करना है। जैसे आप F4 प्रेस करेंगे ये सेल हमारे पास यहाँ लॉक हो जाएगा। करने के बाद आपने यहाँ लास्ट पे क्लिक करना है और ब्रैकेट क्लोज करनी है। ब्रैकेट क्लोज करने के बाद आपने यहाँ पर कॉमा देना है। कॉमा देने के बाद आपने यहाँ पर ज़ीरो टाइप करना है एग्जैक्ट मैच के लिए। जैसे आप ज़ीरो टाइप करें और ब्रैकेट इसकी क्लोज करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं तो आपके पास वन के सामने अली का नाम शो हो जाता है। इसी तरह अगर आप यहाँ से ये डाटा यहाँ से ड्रैग करके लेके जाते हैं तो देखिए एक ही क्लिक में आपके पास सारा डाटा शो हो जाता है।
इस तरह अगर आप अली की जगह रोल नंबर की वन की जगह अगर टू टाइप करके एंटर करते हैं तो जाहिद का डाटा शो हो जाता है। रोल नंबर चेंज करते हैं, टाइप करते हैं तो आपके पास नदीम का सारा डाटा शो हो जाता है। इसी तरह अगर आप किसी और का करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर फोर रोल नंबर का चेक करना चाहते हैं, आप एंटर करें और राशिद का डाटा सामने शो हो जाता है। ये था मेरा आज का लेक्चर जिसमें मैंने आपको पढ़ाया कि हम vlookup का यूज़ कॉलम के साथ किस तरह कर सकते हैं और एक ही क्लिक में किस तरह किसी भी स्टूडेंट स्टूडेंट का, किसी भी आईडी का, किसी भी सीरियल नंबर का डाटा फाइंड कर सकते हैं। अगर मेरे इस लेक्चर से आप कुछ न्यू सीख पाएँ या लर्न कर पाएँ तो मेरे इस लेक्चर को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।